सुप्रभात बच्चों, मैं निवेदिता मैम आपको आज कक्षा चार की हिंदी का जो पहला अध्याय है उसे पढ़ाने जा रही हूँ। तो पहला अध्याय है हमारा, ये कविता है और कविता का नाम है भारत प्यारा, ठीक है। तो कवि इसके कवि हैं सत्यनारायण लाल। तो देखिए कविता का मूल उद्देश्य यह है कि इस कविता में हमारे देश की सांस्कृतिक एवं प्राकृतिक सुंदरता की महिमा का वर्णन है। कवि ने इस कविता के माध्यम से भारत की वसुधैव कुटुंबकम की भावना को भी उजागर किया है। तो वसुधैव कुटुंबकम का अर्थ है संपूर्ण विश्व एक ही परिवार है। मानवता के हित में भारतीय संस्कृति की इसी पारिवारिक भावना का विस्तार था। भारतीय संस्कृति का पूर्वी एवं पश्चिम देशों में विस्तार एवं रचनात्मक योगदान इसी भावना का परिणाम था। विश्व शांति एवं उच्च मानवीय मूल्यों के पोषण के लिए इसी भावना की पूर्ण जागरण करने की आवश्यकता है। तो हमें पूरे विश्व को एक ही परिवार की तरह देखना चाहिए और जैसे परिवार में सारे सदस्य एक दूसरे का ख्याल रखते हैं, एक दूसरे को स्नेह करते हैं, उसी प्रकार हमें भी सारे विश्व को अपना परिवार मानते हुए इसका आ, मतलब जैसे परिवार की हम सुरक्षा करते हैं, उसी तरह से हम सारे विश्व की सुरक्षा करेंगे। तो चलिए कविता क्या है कि देश हमारा भारत प्यारा, सब देशों से न्यारा है, इसको ऋषि मुनियों ने मिलकर अपने हाथ संवारा है। इसकी सेवा में बहती गंगा यमुना की धारा है, इसके चरणों को पखारता जलनिधि हिंद हमारा है। मनुजों को ही नहीं सदा यह देवों को भी प्यारा है, दिन में करता सूर्य रात में शशि करता उजियारा है। दिया ज्ञान सारी दुनिया को, सबको दिया सहारा है, सबको करता प्यार कभी भी नहीं किसी से हारा है। हारे हुए शत्रु को इसने बंधु कहकर पुकारा है, यह प्राणों से प्यारा हमको, यह आँखों का तारा है। तो इस कविता में कुछ आप लोगों के लिए शब्द आए हैं जिनका अर्थ जानना आवश्यक है। तो देखिए, यह है शब्द भंडार। इसमें एक शब्द है न्यारा। न्यारा का अर्थ है अनूठा या अलग। ऋषि, तपस्वी, मुनि तपस्या करने वाला, जिसे हम साधु भी कहते हैं। तो मुनि, मनन चिंतन करने वाले तपस्वी, मननशील व्यक्ति।
पखारना मतलब धोना, साफ करना। जलनिधि मतलब समुद्र। जलनिधि हिंद मतलब हिंद महासागर जो भारत के दक्षिण में है। मनुज मतलब मनुष्य। शशि चंद्रमा। उजियारा मतलब उजाला। बंधु मतलब भाई। और मुहावरा एक यहाँ पे है देखिए, आँखों का तारा मतलब मुहावरे का अर्थ है बहुत ही प्यारा। तो चलिए इसको हम अभी समझते हैं।